वर्तमान समय में वैकेंसी जितनी कम आ रही है कि किसी वैकेंसी की अगर सूचना मिलती है तो हम सबके चेहरे खुशी से खिल उठते हैं, क्योंकि वैकेंसी आ रही है, हमें नौकरी मिल जाएगी, हमारे सपने पूरे हो जाएंगे। ऐसी ही एक वैकेंसी है DSSSB, TGT, PGT और पीआरटी के लिए वैकेंसी आपका दरवाज़ा खटखटा रही है। तो आप लोगों के मन में यह विचार होगा कि सर वैकेंसी आने दीजिए तो उसकी सूचना दीजिए। नहीं, आजकल वैकेंसी जब आती है तो परीक्षा के लिए बहुत ही कम समय आपको मिलता है। जैसे आपने केवीएस में देखा, बहुत कम समय देकर आपसे परीक्षा करवा ली गई। तो इस वैकेंसी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां मैं आज आपको प्रेषित करूंगा, जिससे जो भी सदस्य एलिजिबल हैं कम से कम वो बिना चिंता के अपनी तैयारियों को शुरू कर सके। साथ ही साथ आपकी तैयारी के लिए एक महत्वपूर्ण बैच का अनाउंसमेंट भी आज करने जा रहा हूं, जिसकी कक्षाएं 22 मार्च से प्रारंभ होंगी। यह batch complete PRT, TGT, PGT सबकी प्रिपरेशन के लिए होगा, जो DSSSB के लिए होगी। आप सबसे अनुभवी, विश्वसनीय और सर्वाधिक चयन देने वाली टीम के साथ तैयारी प्रारंभ करिए, जिससे कि आप अपने चयन को सुनिश्चित करा सकें। DSSSB की परीक्षा का जो पैटर्न है, जो स्टैंडर्ड है, वो केवीएस से बहुत अच्छा है। तो यहाँ पर आपको बहुत दक्ष अध्यापकों की एक टीम की जरूरत है जो वास्तव में आपको सफलता तक ले जा सके। DSSSB के पाठ्यक्रम, एग्जाम पैटर्न और स्टैंडर्ड की बात करें तो ये केवीएस से काफी अच्छा है। तो यहाँ पर आपको बहुत एक दक्ष और अनुभवी अध्यापकों की टीम की जरूरत है जो वास्तव में आपको सफलता तक ले जा सके। हमारी टीम ऐसी ही है जहां पर भारत के सर्वश्रेष्ठ एडुकेटर्स आपको DSSSB की तैयारी कराने चल रहे हैं। आज इस वीडियो में मैं वो समस्त जानकारी दूंगा जो आपके दिमाग में है। वैकेंसी कब तक, एग्जाम डेट कब तक, BEd eligibility, PRT, TGT, PGT के लिए क्या है और कौन सी योग्यताएं हैं जो आपके लिए जरूरी है, कौन से प्रमाण पत्र आपको चाहिए जिन बिना आप फॉर्म नहीं भर सकते, ये समस्त जानकारियां मैं आपको दूंगा। सबसे पहले मैं बैच के बारे में आपको बताता हूं कि बैच हम कब से प्रारंभ कर रहे हैं और बैच की रणनीति क्या है। बाकी भी सारी चीजें मैं हम लोगों ने आपके लिए तैयार की हुई है, ये सारी चीजों पर मैं बारी-बारी से आपके बात करूंगा। सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं, इसमें बैच भी हम आपकी सुविधा के अनुसार बना रहे हैं, जैसे आपकी क्वेरी है। जैसे कॉमन पेपर जिसमें जीएस है, मैथ है, रीजनिंग है, वो सबको देना है। तो कॉमन पेपर के लिए पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी वाले अगर केवल कॉमन पेपर ही लेना चाहें तो कॉमन पेपर का बैच बिल्कुल अलग है। कंप्लीट पीआरटी बैच, सबसे ज्यादा जो संख्या है वो कंप्लीट पीआरटी के लिए है, तो हम पीआरटी के लिए कंप्लीट बैच दे रहे हैं जिसमें आपका पेडागॉजी का भी सेक्शन है और आपका पूरा जो कॉमन पेपर है, हम पूरा जितना आपका पाठ्यक्रम है वो आपको तैयार कराएंगे। और अगर आपको टीजीटी पीजीटी के सब्जेक्ट के बैच भी चाहिए तो प्रत्येक सब्जेक्ट के बैच भी आपके अवेलेबल है, तो आप उनको भी ले सकते हैं। तो टीजीटी पीजीटी वाले यहाँ से कॉमन पेपर को ले सकते हैं और यहाँ से अपने सब्जेक्ट को ले लें तो उनका बैच पूर्ण हो जाएगा। ये समस्त कक्षाएं 22 तारीख से आपकी प्रारंभ हो जाएंगी, क्योंकि समय बहुत कम है, तो हम लोग 22 मार्च से इनकी कक्षाओं को प्रारंभ कर रहे हैं। कैसे आप इस बैच से जुड़ सकते हैं मैं आपको वो भी बता दूं। सबसे पहले आप प्ले स्टोर पर चले जाइए, प्ले स्टोर पर आप Targeton ऐप को ओपन कर लीजिए, उसको इंस्टॉल कर लीजिए। जैसे ही आप ऐप इंस्टॉल करेंगे वहां पर हमारे आपको हमारा ये बैच मिल जाएगा और वहां से आप बैच को डायरेक्ट परचेस कर सकते हैं। अगर कोई भी समस्या हो तो आपके लिए व्हाट्सएप एंट्री नंबर है, इस एंट्री नंबर पर आप DSSSB 2023 लिखकर भेज दीजिए। हमारी टीम पूरे प्रोसेस के साथ आपसे संपर्क करेगी कि कैसे आप अपने प्रवेश को सुनिश्चित करा सकते हैं। यहाँ से भी आप बैच में प्रवेश ले सकते हैं या यह हमारे काउंसलर सदस्यों के नंबर हैं, इन नंबर्स पर कॉल करके भी आप बैच में प्रवेश सुनिश्चित करा सकते हैं। मतलब आप प्ले स्टोर से सीधे ऐप पर चले जाइए या आप व्हाट्सएप नंबर पर एंट्री DSSSB लिखकर भेज दीजिए या आप इन नंबर्स पर फोन कर लीजिए तो भी आप हमारे बैच को परचेज कर सकते हैं। यहाँ से आप हमारे बैच से जुड़ सकते हैं। अब इस बैच में आपके लिए है क्या-क्या, जैसे देखिए जब हम कोई बैच लेते हैं तो बेसिकली हम बैच नहीं लेते, बल्कि वहां पर हमारी पूरी योजना होती है कि कैसे हम आपको चयनित करा सकते हैं, वो कौन से तरीके हैं जो एक परीक्षार्थी को चयनित होने के लिए बहुत आवश्यक होते हैं। तो हम प्रतिदिन आपको लाइव कक्षाएं देंगे, जैसे आपकी जो आवश्यक लाइव कक्षाएं हैं कॉमन पेपर की और जो आपकी सब्जेक्ट की, हम प्रतिदिन आपको लाइव कक्षाएं देंगे, संपूर्ण नोट्स देंगे। नोट्स दो प्रकार के, जो हम आपको बोर्ड पर पढ़ाते हैं वो बोर्ड नोट्स भी देते हैं जिनको हम कहते हैं हैंड रिटन नोट्स, और हम आपको पीडीएफ नोट्स भी देते हैं। दोनों ही प्रकार के नोट्स, मतलब आपको केवल पढ़ाई करनी है, पढ़ाई करने के बाद जो भी आपके नोट्स हैं वो आपको हम डायरेक्ट भेज देंगे और आप वहां से आराम से अपनी पढ़ाई लिखाई को कर सकते हैं और आप अपने लेक्चर्स को सुन सकते हैं। एक लेक्चर्स को आप कई बार देख सकते हैं, अगर आप लाइव नहीं भी पढ़ पा रहे हैं, आप कभी भी उस लेक्चर को देखिए, कितनी भी बार देखिए, अनलिमिटेड व्यू है, कोई ऐसी बाध्यता नहीं है, रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप छह बार ही देख सकते हैं, सात बार ही देख सकते हैं। यहाँ पर फायदा ये होता है कि जब तक हमारे डाउट क्लियर नहीं होते हैं, हम अनेकों बार उन लेक्चर्स से अपने सब्जेक्ट को रिवाइज कर सकते हैं। लाइव डाउट सेशन, कोई भी जब चैप्टर खत्म होता है तो चैप्टर वाइज हम आपको प्रश्नोत्तर देते हैं, जो संभावित प्रश्नोत्तर होते हैं जो उस चैप्टर से आपके बन सकते हैं, और उसका हम आपको लाइव डाउट सेशन कराते हैं। तो जब आपका कोर्स कंप्लीट होता है तो ऐसी लगभग 1000 प्रश्नों की आपके पास संभावित प्रश्नोत्तर श्रृंखला भी होती है, जिससे बाद में आप पूरे सिलेबस को रिवीजन कर सकें। 50 प्लस लाइव प्रैक्टिस सेट, जब आपका पाठ्यक्रम समाप्त हो जाएगा तो हम 50 से ज़्यादा आपको लाइव प्रैक्टिस भी देंगे, जिससे आपकी तैयारी बिल्कुल अचूक हो सके और वहां पर जब आप परीक्षा हॉल में हो तो वो माहौल पहले ही आपका ऐसा क्लियर हो जाए कि वहां पर आप निश्चित रूप से आप अपने कंटेंट को बिना किसी डाउट के टिक कर सकें। 15 ranker mock test series, ranker mock test series का मतलब यह है कि हम ऐप पर आपको जब टेस्ट देंगे तो हम ऑल इंडिया आपकी रैंक भी बताएंगे कि जैसे 40,000 बच्चों ने अगर पेपर दिया तो 40,000 बच्चों में आपकी रैंक कौन सी रही। तो उस समय आप ये आकलन कर सकते हैं कि जो आपने पढ़ा है और जिस चीज़ की तैयारी के बाद जब आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो आपकी तैयारी कितनी बेहतर है और कहां पर आपको काम करने की जरूरत है। और फिर लास्ट में आपका पूरा एक बार मैराथन रिवीजन। इतना सब कुछ करने के लिए हमें निश्चित रूप से 3 से 4 महीनों की जरूरत है और विश्वास मानिए DSSSB की परीक्षा में इससे ज़्यादा समय अब आपको मिलने नहीं जा रहा है। केबीएस की परीक्षा ने प्रूव कर दिया कि जब फॉर्म आता है तो फॉर्म आने के बाद बहुत समय आपको परीक्षा के लिए नहीं मिलेगा। तो ये आपकी तैयारी के लिए सही समय है। Target with Alok online team केबीएस में आपने देखा होगा, हमने डेढ़ से दो महीनों में आपको जो भी पढ़ाया वही आपके पेपर में आया। हम ज़्यादा बातें नहीं करते, हम ज़्यादा प्रूफ नहीं देते, हम केवल अनुशासित तरीके से आपको पढ़ाने पे विश्वास रखते हैं। जो भी टीडब्ल्यूए के स्टूडेंट रहे हों, कभी कहीं से भी कनेक्ट रहे हों, आप उनसे पूछिए, हम दिन रात एक करके बड़ी और कड़ी मेहनत के साथ आपको पढ़ाते हैं। अब आइए परीक्षा की उन टेक्निकलिटीज पर बात करते हैं जिन टेक्निकलिटीज का आप इंतजार कर रहे हैं, जो जानकारियां आपके लिए बहुत जरूरी है। DSSSB का जब भी नोटिफिकेशन आता है, इससे पहले हमेशा ये चीज रही है, आप चेक कर लीजिए कि सबसे पहले DSSSB सीधे नोटिफिकेशन नहीं देता, पहले वो तारीख की सूचना देता है कि किस तारीख को वो नोटिफिकेशन अपना जारी करेगा। तो वो सूचना लगभग 15 से 20 दिन पहले आपको प्रेषित कर देते हैं कि इस तारीख को नोटिफिकेशन आपका जारी करेंगे, ठीक है। नोटिफिकेशन जारी होने के बाद जब फॉर्म भरने की सूचना आपकी आ जाती है, उसके बाद जब आप परीक्षा के लिए जाते हैं तो आपको 40 से 50 दिन ही मिलते हैं, करेक्ट। तो हमारा जो आकलन है उस आकलन के हिसाब से अप्रैल के तीसरे सप्ताह में आपका नोटिफिकेशन आ जाना चाहिए। तो आप ये मान के चलिए, इस समय मैंने पहले भी जो जानकारियां आपको दी हैं वो बिल्कुल सही दी हैं। अप्रैल के तीसरे सप्ताह में आपका नोटिफिकेशन आ जाना चाहिए और लगभग लगभग आप समझ लीजिए कि जुलाई में आपका पेपर संभावित होना चाहिए DSSSB का। तो जुलाई में आप इस पेपर को मान के चलिए कि जुलाई में आपको परीक्षा देनी है। तो लगभग आज से अगर हम लोग देखा जाए तो हम लोग मार्च के मिड में है, तो अप्रैल, मई, जून और जुलाई, अगर जुलाई मिड में पेपर होता है तो लगभग 3 से 4 महीने जो आपकी पढ़ाई लिखाई के लिए अति आवश्यक है, वही समय अब आपके लिए शेष भी बचा है। तो वास्तव में अगर तैयारी करनी है तो ये सही समय है तैयारी शुरू करने का, क्योंकि अच्छे मार्गदर्शक अब आपको ये बताते हैं कि आपको क्या नहीं पढ़ना है। जब आप अनुभवी टीचर्स की टीम के साथ होते हैं तो आपको पूरी किताब नहीं पढ़नी होती है, बल्कि वो अपने अनुभव से ये बताते हैं कि देखो ये चीज़ जरूरी है एग्जाम के लिए, इस चीज़ को इस तरीके से पढ़िए, इन नोट से पढ़िए, आप ज़्यादा सफल हो सकते हैं। नहीं तो किताबों से तो पूरा बाजार भरा हुआ पड़ा है। तो इस समय सही समय है, अगर 90 से 100 दिन में आपको तैयारी करनी है तो इस समय आपको इस तैयारी को प्रारंभ करना चाहिए, ठीक है। एग्जाम पैटर्न मैंने पहले भी बताया कि एग्जाम पैटर्न आपका केवीएस से बहुत स्टैंडर्ड और बहुत अच्छा होता है। तो केवीएस का एग्जाम जिन लोगों ने दिया है वहां से लेवल ऑफ डिफिकल्टी इसका अच्छा रहेगा और स्टैंडर्ड भी इसका यहाँ पर अच्छा रहेगा, ठीक है। तो ये चीजें आप समझ लें। दूसरी बात कि अब आपको योग्यताएं क्या-क्या चाहिए, तो सबसे पहले तो ये करेक्ट कर लीजिए कि आपको सीटेट पास होना जरूरी है। अब सीटेट में अगर आप जनरल हैं तो 90 नंबर, अगर आप ओबीसी हैं तो भी 90 नंबर, और अगर आप एससी एसटी हैं तो 82 नंबर आपका होना चाहिए। बिना सीटेट के आप ना तो पीआरटी दे सकते हैं, ना तो tgt दे सकते हैं, ना तो pgt। पीआरटी के लिए आपको फर्स्ट पेपर सीटेट का पास होना जरूरी है, जिसको आप प्राइमरी कहते हैं, करेक्ट। और tgt pgt के लिए आपको सेकंड पेपर में पास होना आपका जरूरी है। पास होने का मतलब है कि आपके इतने मार्क्स वहां पर होने चाहिए, ठीक है। अब देखो जनरल जो है वो प्रत्येक जगह जनरल ही होगा। जैसे मान लीजिए उत्तर प्रदेश का कोई जनरल है या बिहार का कोई जनरल है, तो दिल्ली में जब वो DSSSB की परीक्षा देगा तो वहां पे भी वो जनरल में ही काउंट होगा, वो जनरल की मेरिट को ही फेस करेगा।
ओबीसी भी अदर स्टेट का अगर है तो वो वहाँ पे जनरल ही काउंट होगा। मतलब अगर यूपी का ओबीसी है तो वो दिल्ली DSSSB में जनरल में ही काउंट होगा, तो ओबीसी भी वहाँ जनरल पे ही काउंट होगा। एससी एसटी जो होते हैं वो all over India SC ST ही काउंट होंगे, मतलब वो DSSSB की परीक्षा में भी एससी एसटी ही काउंट होंगे। लेकिन फायदा आपको कब मिलेगा, जब आपका एससी एसटी का जो सर्टिफिकेट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट का होगा। मान लीजिए आपने स्टेट गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट बनाया है तो स्टेट गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट वहां पे मान्य नहीं होगा। सेंट्रल गवर्नमेंट के सर्टिफिकेट को जब आप लगाएंगे तो सेंट्रल गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट ही वहां पे आपका मान्य होगा। तो ये चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है, कैसे आपको रिजर्वेशन मिलेगा, और सीटेट आपका यहाँ पर कंपलसरी है। अब देखिए पीआरटी के लिए जो योग्यता है वो ट्वेल्थ में आपका 50% होना चाहिए। कल बहुत सारे प्रश्न आपके आए थे, मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दूं। अगर ट्वेल्थ में 50% है, आपने 4 साल का डीएलएड किया है जो 4 ईयर होता है ग्रेजुएशन प्लस डीएलएड, आपने बीएड किया है, बीटीसी वाले भी यहाँ पे एलिजिबल हैं, है ना। अगर आपने जेबीटी का जो डिप्लोमा किया है तो वो भी एलिजिबल है, और आपने इसके समकक्ष कोई डिप्लोमा किया है तो वो भी एलिजिबल है। लेकिन आपको सीटेट का फर्स्ट पेपर पास होना इन सब योग्यताओं के साथ जरूरी है, करेक्ट है। मतलब आपने पीआरटी किया है, पीआरटी को अगर आपको फॉर्म भरना है तो आपके पास ये ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए या डिप्लोमा की डिग्री हो आपका, ट्वेल्थ में आपका 50% हो और सीटेट का फर्स्ट पेपर पास हो। टीजीटी पीजीटी के लिए सीटेट का सेकंड पेपर आपका पास होना जरूरी है। यहां पर बीएड मस्ट है, बीटीसी यहां पर मान्य नहीं होगा। तो जो लोग बीटीसी किए हैं वो टीजीटी पीजीटी में यहाँ पे मान नहीं है, यहाँ पर केवल बीएड वाले ही मान्य हैं। तो ये आपके जो प्रश्न थे आपकी योग्यताओं से संबंधित, तो उनको भी मैंने क्लियर करने की यहाँ पर कोशिश की है, करेक्ट। मैं फिर आपको बता दूं, सभी तरह के बैच आपके वहां पर उपलब्ध हैं, पूरी टीम उपलब्ध है। मैं आपको एक कॉमन पेपर की टीम से भी परिचित करा देता हूं। ये हमारी टीम है जिसमें मैं स्वयं हूं, संदीप सर हैं, गौरव निरंजन सर हैं, प्रमोद सर हैं, विवेक पांडे सर हैं, वी के शुक्ला सर हैं, अजय सर हैं, इकोनॉमी के लिए सुधांशु सर हैं और साइंस के लिए एन के सर हैं और हिस्ट्री के लिए नवीन सर हैं। ये टीम है जो कॉमन पेपर में आपके साथ काम करने चल रही है। ये कंप्लीट पीआरटी की टीम आपकी हो गई जिसको आप देख रहे हैं। इसके अलावा जो आपके विषय के अध्यापक हैं टीजीटी पीजीटी के लिए, वो बहुत ही अनुभवी अध्यापक हैं जिनके मार्गदर्शन में हजारों लोग चयनित होकर आज अपनी सेवाएं दे रहे हैं इस देश को, ठीक है। तो जल्दी मैं उन अनुभवी अध्यापकों से भी आपको रूबरू कराने चल रहा हूं जिनका नाम वास्तव में भारत की सर्वश्रेष्ठ फैकल्टी में शुमार होता है। उन्होंने अखिल भारतीय स्तर की परीक्षाओं में बहुत काम किया है और निश्चित रूप से उनके मार्गदर्शन में आप DSSSB को क्वालिफाई कर जाएंगे। उनके जो नोट्स है, उनकी जो रिसर्च है, वो आपको आने वाले समय में बहुत लाभान्वित करने वाली है। तो टीजीटी पीजीटी के अध्यापकों की टीम से हम जल्दी मिलाएंगे। आपकी डेमो कक्षाएं भी जल्दी प्रारंभ होगी, आप डेमो कक्षाओं को भी देख सकते हैं और बढ़िया से फिर आप अपने निर्णय ले लेते हैं।
बैच में प्रवेश की प्रक्रिया आज से और अब से ही प्रारंभ है, जब से आप इस वीडियो को देख रहे हैं, जो 21 तारीख तक चलेगी। 22 तारीख को हम आपको कक्षाओं की सूचना देंगे और 22 तारीख से हम आपकी कक्षाएँ भी प्रारंभ कर सकते हैं। तो इन तीन चार दिनों में आप अपने प्रवेश को सुनिश्चित करा सकते हैं। प्रवेश के सारे तरीके मैं आपको बता चुका हूं कि प्रवेश आप कैसे ले सकते हैं। मैं एक बार फिर से बता देता हूं कि या तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से जाके, यहाँ से भी आप अपने प्रवेश को सुनिश्चित करा सकते हैं, या फिर यह हमारे काउंसलर सदस्यों के नंबर हैं, इन नंबर्स पर फोन करके भी आप प्रवेश को सुनिश्चित करा सकते हैं। तो आइए बैच में मुलाकात होती है। लगातार डेमो कक्षाएं और बाकी जानकारियां मैं आपको प्रेषित करता रहूंगा अगले चार से पाँच दिन में। तो आपको चयनित होने के लिए एक निर्णय लेने की जरूरत है, एक ऐसा निर्णय जो आने वाले समय में निश्चित रूप से आपके भाग्य को बदल दे। हम लोग दृढ़ संकल्पित हैं, हम लोग तैयार हैं मेहनत करने के लिए। आपकी जरूरत है, अगर आपकी तरफ से कमी नहीं रही तो विश्वास मानिए DSSSB की परीक्षा में एक सीट आपकी होगी। अनंत शुभकामनाओं के साथ नमस्कार।